रोहित हर वक्त उसके घर के बाहर खड़ा रहता था, सुबह से रात तक। भूमिका उसे खिड़की से बाहर देखा करती थी। उसकी ऐसी हालत देखकर भूमिका को बहुत दुख होता है, पर वो कुछ कह नहीं पाती। आशा भी उसे यूँ खड़ा देखती थी, पर उसका गुस्सा उसकी तरफ़ बढ़ने नहीं देता था। एक दिन भूमिका के घर की घंटी बजती है। आशा दरवाज़ा खोलती है तो सामने रीना खड़ी हुई थी, रमेश के साथ। तुम तुम यहाँ क्या कर रही हो? मैं भूमिका भाभी से मिलने आई हूँ। क्यों? अभी कुछ बाकी रह गया है क्या? और वो तुम्हारी भाभी नहीं है। जब तुम्हारे भाई से उसका रिश्ता ही नहीं रहा तो तुमसे क्या होगा? माफ़ कीजिएगा रमेश भाई साहब, मैं आपकी बेटी से इस तरह से बात कर रही हूँ, पर मैं नहीं चाहती कि वो मेरी बेटी से मिले। तब तक भूमिका वहाँ अपनी व्हील चेयर पर आती है। मम्मी, मैं मिलना चाहती हूँ रीना से, आने दीजिए उसे। आशा बिना कुछ कहे साइड हो जाती है। I am sorry भूमिका, मैंने आपके साथ बहुत गलत किया। बिना वजह मैंने आपके लिए अपने मन में गुस्सा और चिढ़ पाली, पर आज मुझे अपनी गलती का दिल से एहसास है और मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं है रीना, तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया, बस यही बहुत है। Thank you so much भूमिका भाभी। भूमिका उसकी तरफ़ देखने लगती है। आज तक सिर्फ़ बोलने के लिए भाभी बोलती थी, पर आज सच्चे दिल से बोल रही हूँ। प्लीज़ घर आ जाइए। हम आपसे वादा करते हैं, आपको शिकायत का कोई मौका नहीं देंगे। भैया आपसे बहुत प्यार करते हैं। आपके जाने के बाद उनकी ज़िंदगी जैसे रुक सी गई है। वो आपको बहुत मिस करते हैं भाभी। रात दिन बस आपकी एक झलक पाने के लिए आपके घर के बाहर खड़े रहते हैं। ये सब बातें सुनकर भूमिका की आँखों में आँसू आने लगते हैं। माफ़ी मांगनी थी, मांग ली। और भूमिका भूमिका ने तुम्हें माफ़ भी कर दिया। अब तुम जा सकती हो। रीना उम्मीद भरी निगाहों से भूमिका की तरफ़ देखती है और आँखों में आँसू भरे वहाँ से चली जाती है। दो दिन बाद आशा रोहित के घर डाइवोर्स नोटिस भिजवाती है।
क्या?
रोहित रमेश के हाथ से डिवोर्स पेपर लेता है।
भूमिका मुझसे डाइवोर्स चाहती है? मेरी नादानियों की इतनी बड़ी सजा।
वो घुटने के बल ज़मीन पर बैठ जाता है और फूट फूट कर रोने लगता है। रमेश से रोहित की ऐसी हालत देखी नहीं जाती, वो भी बहुत दुखी हो जाता है।
तुम फ़िक्र मत करो रोहित, मैं सुरेश से इस बारे में बात करूँगा। ये ज़रूर आशा भाभी ने भिजवाए होंगे। भूमिका को इसके बारे में नहीं पता होगा। पापा इन पेपर्स पर भूमिका के साइन है। उसे इस बारे में सब पता है। पापा, मैं भूमिका के बिना नहीं जी सकता। मैं मर जाऊँगा। इतने दिनों से एक उम्मीद थी कि एक ना एक दिन वो मुझे माफ़ करके मेरे साथ घर वापस आ जाएगी। पर आज इन डिवोर्स पेपर्स को देखकर मेरी हिम्मत टूटने लगी है।
रोहित बहुत निराश हो गया था। दूर खड़ी सुजाता सब देख रही थी।
सब ठीक हो जाएगा बेटा।
दूसरी तरफ़ भूमिका अपने कमरे में बैठी हुई थी, उसकी आँखों में आँसू थे। आशा उसके कमरे में आती है। तुम्हें सच में लगता है कि जो तुम कर रही हो वो सही है? हाँ मम्मी, यही सही है। रोहित तुमसे बहुत प्यार करता है भूमिका। मैं नाराज़ थी उससे, पर उसके प्यार ने मुझे पिघला दिया। मैं उसकी आँखों में प्यार देखा है तुम्हारे लिए। वो दिन रात घर के बाहर खड़ा रहता है, पर इसी उम्मीद में कि एक दिन तुम उससे माफ़ कर दोगी और उसके साथ वापस चली जाओगी। जानती हूँ, इसलिए डिवोर्स पेपर्स भिजवाए हैं मैंने। मैं नहीं चाहती कि वो अपनी सारी ज़िंदगी अपाहिज के साथ बिताए, माँ। भूमिका, बेटा तुम इतनी जल्दी हिम्मत क्यों हार रही हो? हम अच्छे से अच्छे डॉक्टर से कंसल्ट करेंगे और तुम एक दिन बिल्कुल ठीक हो जाओगी। उस एक दिन के इंतज़ार में मैं रोहित की ज़िंदगी तो नहीं खराब कर सकती ना, मम्मी। वो मुझे कभी नहीं छोड़ेगा और मैं उसे ऐसी ज़िंदगी जीते हुए कभी नहीं देख पाऊँगी।